हलो फ्रेंट्स मैं हूं सतंद्र केतिवारी दोबई से और स्वागत है आपका बुक समरी अस्टोर में जहां पर आपको मिलता है वोर्ड की बेस्ट बुक की समरी जो बहुत ही कम टाइम में आप सुन सकते हैं समझ सकते हैं और बुक में दे गए स्टेप्स को आप अपने लाइफ में उतारके बहुत सारे फायदा ले सकते हैं दोस्तों आज मैं एक ऐसा बुक लेकर आया हूँ जो आपको सिखाएगे कि आप हमेशा मोटिवेटेड कैसे रहें आप सेल्फ मोटिवेटेड कैसे हो दोस्तों जैसे आप जानते हैं अगर आपको लाइफ में कुछ करना है तो आपको हमेशा मोटिवेटेड रहना पड़ेगा क्योंकि ये दुनिया में हर जगह से आपको बहुत सारे negativity आती हैं बहुत सारे आपके ऐसे circles होते हैं जहां से वो चीजें आती हैं आपको जो आपके पास नहीं आनी चाहिए बहुत सारे negativity आपको घेर लेते हैं तो जब आप ये पता होता है कि आप कैसे अपने आपको motivate करते हैं कैसे आप अपने आपको recharge करते हैं तो कोई भी आपका negativity आपको कुछ नहीं बिगाड़ पाती और आप अपने लक्ष पे आगे बढ़ते जाते हैं दोस्ते इस बुक में 10 ऐसे steps बताए गया हैं जैस ऐसे principle बताए गया है जो अगर आप करें तो आप हमेशा motivated रहते हैं आप हमेशा अपने आपको motivated रखेंगे आप हमेशा आपने आपको recharge कर पाएंगे और फिर आप किसी और पर depend नहीं होंगे दोस्तों इससे पहले कि ये वीडियो में खो जाएं आप हमारे चैनल को लाइक कीजिए सब्सक्राइब कीजिए और सेर जरूर कीजिएगा क्योंकि हो सकता है आपकी एक सेर से किसी की लाइफ बन जाए दोस्तों इस दस स्टेप में ये मैं आपको इस लेखक जो बताते हैं वो बताते हैं कि इस बुक में जो दस स्टेप है वो आप में लाइफ में चेंज करें आप अटोमेटिकली मोटिवेटेड फील करेंगे दोस्तों इस बुक का नाम है 10 Ways to Motivate Yourself इस बुक के लेखक है Steve Chandler प्रिंस्पल नंबर 1 Get on your deathbed दोस्तों हमेशा आपको ये सोचना चाहिए कि आपका जो दिन आज गुजर रहा है जो आप बल आज गुजार रहे हैं वो आपका आखरी दिन है दोस्तों जब आप ये सोचते हैं कि आपके पास सिर्फ इतना ही टाइम है जो आज आप गुजार रहे हैं तो आप वो सारी important काम आप निप्टा लेते हैं दोस्तों हमारी human tendency होती है कि हम हर वो चीज़ों को टाल मटोल की आधते अपनाते हैं जो हम करना नहीं चाहते हैं जो हमें difficult लगते हैं तो जब आप ये सोचते हैं कि आपके पास सिर्फ कुछी घंटे बचे हैं और आज ही का दिन बचा है आपके पास और वो काम finish करना है तो आपका दिमाग, आपका जो मन है वो आपको suggest करेगा कि अगर मेरे पास सिर्फ आज का दिन बचा है तो मेरे को ये काम जुरूर finish कर लेना चाहिए जिससे पहले कि मैं न कर पाऊंगी सारे चीज़े तो हमेशा जब भी आप अपने बेट पे जाएं जब भी आप बेट से उठें तो आप अपने आप से बोलें कि मेरे लाइफ का ये आखरी दिन है इसलिए आपको हमेशा अपने आप से पूछना है कि आज का दिन मेरे life का last day है और मुझे क्या काम आज खतम करना चाहिए जब ऐसे आप पोचेंगे तो सबसा important जो काम होगा वो आपके list आपके सामनी आजाएगे आप उसको फटा-फट निप्टा पाएंगे और फिर आप अपने कामों को prioritize कर पाएंगे principle number two stay hungry दोस्तों जब आप hungry रहते हैं किसी भी चीज का भूखा रहते हैं तो वो काम आप करते हैं जब आप already किसी को किसी को खाना आप देंगे जो already खाया हुआ है या पेट उसका भरा हुआ है तो वो खाने का importance नहीं जानेगा लेकिन अगर कोई भूखा आदमी है अगर उसके सामने आप खाना कुछ लेके आएंगे तो उसकी importance वो बहुत जादा होगी उसके लिए और उसके लिए वो life saving होगी तो जब आप hungry रहते हैं तो आप वो सारी चीजें ढूटते हैं जो आपको चाहिए जैसे आप opportunity के hungry हैं आपको सफलता का hunger है आपको कुछ कर गुजरनी की चाहत है तो आप वो सारी चीजें ढूटते हैं आपका दिमाग आपका subconscious mind आपका conscious mind हमेशा उसके बारे में आप सोचत हैं इसलिए आपको हमेशा hungry रहना चाहिए हमेशा उन चीजों को चाहत रखना चाहिए कि जो आप अपने life में पाना चाहते हैं प्रिंस्पल नमबर 3 tell yourself a true lie दोस्तों हमारे life में ऐसे चीजे होती हैं जो real में तो नहीं होती हैं लेकिन हमें वो चाहिए होती हैं तो आप अप आपसे जूट हो लें जैसे आप अमीर बनना चाहते हैं तो आप अपने आप से बोले मैं already अमीर हूँ दोस्तों ये करना difficult है अपने आपसे बोलना difficult है लेकिन जब ये काम आप तब करते हैं जब आप सोने जा रहे होते हैं जब आपका conscious mind सौने के कगार पे होता है sleeping mood में होत और आपका सब कॉंसियस माइंड एक्टिव मोड में रहता है जब यह आप बोलते हैं कि मैं अमीर हूं तो आपका कॉंसियस माइंड इन बातों को इंकार नहीं कर पाता है क्योंकि वो सोने का मोड में होता है वो ज्यादा एक्टिव नहीं होता है लेकिन जो सब कॉंसियस माइ में वैसा चेंज करने लगता है वैसे एनरजी जो होती है जो वाई वरेसंस होती इस ब्रह्मांद को उसको आपके तरफ एट्राक्ट करने लगती है तो दोस्तों जब भी आप सोएं सोने से जाएं और जब आप वो काम कर रहे हैं जो जब आप एकदम बेड़ पे हो और सोने के सिर्फ पांच मिनट पहले आप अपने आप से पूछें कि मैं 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 क्या क्या पोजिटिव चीज अपने दिमाग में डाल सकता हूं और अगर हो सकी तो जो सबसी इंप आपके लाइफ में हैं होना आप चाहते हैं आप कुछ बनना चाहते हैं सपोज आप क्रिकेटर बनना चाहते हैं आप एथलेट्स बनना चाहते हैं आप चेस प्लेयर बनना चाहते हैं या आप अमीर बनना चाहते हैं वो आप अपने आपको रिपीट करें जैसे आप बोले म तो आपका conscious mind एकड़म active होता हो बलता है नहीं आप जूट बोल रहे हो तो वहीं पर उसके rejection मिल जाती है उस time में यह reject नहीं कर पाता है और जब और जो subconscious mind है हो इसको receive कर लेता है और subconscious mind का problem क्या है उसको time का नहीं पता है वो कभी भी time उसको नहीं पता कि आप बोल रहे हैं वो future के बारे बोल रहे हैं आप past के बारे बोल रहे हैं आप present के बारे में बोल रहे हैं वो हमारा subconscious mind को नहीं पता है इसलिए जब ही आपने कभी notice किया हो गया या आप आदे गुंटे का सपना देख रहे हैं दो घंटे का या चार गुंटे का क्योंकि हमारा subconscious mind में time के programming नहीं होती है तो इसलिए आप अपने आप से जूट बोलें कि आप जो आपको चाहिए वो बोलें कि आप आलड़ी हैं जब ऐसा आप करते हैं आपका subconscious mind active हो जाता है और इस बर्मान में जो भी vibrations हैं जो आपके dream से related है उसको attract करके आपके तरफ ले के आता है और फिर आपके life में उसी हिसाब से changes होने लगते हैं principle number four keep your eyes on the prize दोस्तों कुछ भी अगर आप कर रहे हैं आप अपने आप से पूछें कि is it really worth कुछ भी आप करें आप चाहें कुछ खरीदना जाएं या जाएं या कुछ कर रहे हो आप अपने आप से पूछते रहें कि जो मैं कर रहा हूं यह really worth करता है क्या कहीं ऐसा तो नहीं कि आप अपना important time उन चीजों में गवा रहे हैं जो वर्थ ही नहीं है जो वर्थ ही नहीं करता या जो आपके life में इतना ज़्यादा importance एड नहीं करता तो आप हमेशा आपने आप से पूछते रहें कि उसके price के हैं जो आप time दे रहे हैं जो आप जो आप efforts डाल रहे हैं उसका result कितना अच्छा होगा अच्छा है भी या नहीं है तो उसको price देखना बहुत जुरूरी है आपको आपको उसका result देखना बहुत जुरूरी है जब भी आप कुछ करने चाहें तो principle number five sweat in peace दोस्तों जब भी आप आराम कर रहे होते हैं उससे में आपको मेहनत करना चाहिए आपने चीटियों को देखा होगा कि जब भी गर्मी का दिन होता है या जब दिन साफ होता है तो वो बाहर निकल के दिन रात मेहनत करते हैं और वो सारे अपने जो खानी के समान होता है वो अपने घर में लेके आ जाती हैं कि जब बरसात होता है तो बाहर निकल पाती है और वो अपने घर में मिट्टी के अंदर होते हैं और जो भी उन्होंने खाना इकठा किया होता है वो पूरी बरसात खाते हैं दोस्तों जब उनके लाइफ अच्छा होता है तब ही वो म मेहनत करते हैं तो आप उन टाइम में आपको मेहनत करने के जरूरत नहीं पड़ती जब adverse condition होता है एक कहावत है more you more you sweat in peace less you bleed in war जब आप जितना ज़्यादा आप मेहनत करेंगे अपने peace time में ये chances कम हैं कि जब युद्ध होगा तो आपके खून बहेंगे principle number six simplify your life दोस्तों एक कहावत आपने सुनी होगी simple living high thinking आपको हमेशा इसके बारे में सोचता रहना चाहिए आपको हमेशा इस पर believe करना चाहिए कि मैं एकदम simple life जीओ और हमारे thinking high होना चाहिए जब आप simple life जीते हैं तो आप अपने life से बहुत सारे चीज़ें ऐसे चीज़ें कट कर देते हैं जो अनने से सिरली आपका time आपका पैसा आपका दौलत खराब करती हैं या दौलत आपका नुकसान होता है तो हमेशा आप अपने life के एकदम simple रखें और अपने अपने लिए अपने family के लिए अपने घर के लिए अपने loved one के लिए proper time दें principle number seven look your lost gold दोस्तों आपको हमेशा आपने eyes open करके रखना चाहिए हमेशा आपको ये देखना चाहिए कि gold कहा है opportunities के आपको हमेशा तलास करते रहना चाहिए दोस्तों कहते हैं कि हर इंसान के life में एक बार opportunities जरूर दरवाजा कट-कटाती है और जो बंदा alert होता है जिसको पता है कि मेरे को दरवाजा खोलना है जब भी opportunity दरवाजा कट-कटाएगी वो दरवाजा खोल देता है और उसके life miracly change हो जाती है और वो बंदा बहुत आगे निकल जाता है और वहीं पे जो लोग बहुत conservative होते हैं वो अपने दरवाजा ही नहीं खोलते जब opportunity उनके दरवाजा नौक कर रही होती है तो तो दोस्तों आपको हमेशा तैयार रहना चाहिए कि जब भी opportunity आए आप उसको पकड़ने आप alert रहें आप active रहें कि आप पहचान सकें कि कब आपकी opportunity आपकी दरवाजे को नौक करेगे principle number 8 push all your buttons दोस्तों जब भी आप कुछ काम करें तो आपको हमेशा पूरी effort से करना चाहिए कुछ भी आपको नहीं छोड़ना चाहिए या तो कोई आप उसकाम को हाथ में नले लेकिन जब आधा अधूरा नहीं करना चाहिए आपको full efforts डाल के करना चाहिए पूरी अपनी efforts लगाना चाहिए उसको खतम करने के लिए जब आप पूरी efforts अपने लगाते हैं तो आपके life में जो भी चीज़ें होती हैं वो automatically change होती हैं और वो काम आप कर पाते हैं जो आपने हाथ में लि होती हैं वो automatically change होती हैं आप कितना भी control कर लें फिर भी आपके life में ऐसी चीज़ें आएंगी जो आप नहीं चाहते थे कि ऐसा हो तो आपको हमें साथ तयार रहना चाहिए कि कुछ ऐसी unexpected चीज़ें आपके life में आएंगी और उसको मैं solve कैसे करूँगा जब आप यह हमें prepare र से हैं दोस्तों आपको पसंद आया होगा अगर वीडियो पसंद आया तो हमारी चैनल को like कीजे subscribe कीजे और share जरूर कीजेगा क्योंकि हो सकता है आपकी एक share से किसी की life भन जाए thank you